Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है उन अभ्यर्थियों के लिए जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में विशेषतः साठ पैंसठ कट ऑफ, नब्बे संतानवे पासिंग मार्क्स को लेकर बहुत ही व्यथित थे, बहुत ही उलझे हुए थे, क्योंकि हाई कोर्ट और लखनऊ खंडपीठ दोनों जगह से अलग अलग निर्णय आ चुके हैं, तो व्यथितता और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। लेकिन उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेषतः आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है कि आप सभी को कल मैंने शाम को ही बता दिया था कि उनतीस तारीख को स्पेशल अपील के अंतर्गत फाइल की जाएगी, आपकी स्पेशल अपील फाइल की जाएगी आपके बीएड अभ्यर्थियों की तरफ से, बीटीसी अभ्यर्थियों की तरफ से। और सरकार का क्या रुख रहता है, कई अभ्यर्थी बोला सरकार नहीं जाएगी, ये वो जो भी चीज़ें हैं, तो पूरी विश्लेषित चर्चा इसमें होगी। और इसमें बातचीत हम लोग करेंगे कि बीटीसी की तरफ से कौन वकील हैं। जी हाँ, अब तो ये सारी चीज़ें आपके समक्ष साझा करनी ही पड़ेंगी क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है, लोगों के प्रश्न लगातार आ रहे हैं। जो अभ्यर्थी उनहत्तर हज़ार भर्ती से जुड़े हैं उनको तो कम से कम ये जानकारी होनी चाहिए जो साठ पैंसठ कट ऑफ के समर्थक हैं। बाकी ये वीडियो सोशल मीडिया पे है तो सभी लोग देखेंगे, पक्ष वाले भी देखेंगे, विपक्ष वाले भी देखेंगे, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं कि अभ्यर्थी ये सोचते हैं कि हम अपनी चीज़ों को लोगों के समक्ष प्रस्तुत करें, जी नहीं। <clears throat> और ये भी होना चाहिए लोगों के समक्ष, क्योंकि विपक्षी तो बहुत ही भयंकर तरीके से अपनी डबल बेंच में रिट अपनी कैविएट दाखिल कर चुके थे, सुप्रीम कोर्ट तक दाखिल कर चुके हैं, तो आप क्यों पैनिक हो रहे हैं? बिल्कुल परेशान मत होइए। जो हमारी तरफ से रणनीति है, जो सरकार की रणनीति है, वो आप लोगों के समक्ष पेश है। तो बीटीसी की तरफ से कौन रहेगा, बीएड की तरफ से कौन वकील हायर किए गए हैं, सीनियर वकील है सभी, और क्या सरकार जा रही है डबल बेंच, हाँ या नहीं, सारी चीज़ों पर विश्लेषित चर्चा होगी इस वीडियो में। तो बहुत महत्वपूर्ण है वीडियो आप लोगों के लिए, तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा ताकि उन सभी मित्रों तक पहुंच सके जो साठ पैंसठ समर्थक हैं इस भर्ती में, और उन तक भी पहुंच सके, पहुंच सके जो नहीं हैं, उनको भी पता चल सके कि हमारी रणनीति क्या है, जो हम लोगों को बीटीसी बीएड वालों को आपस में तोड़ रहे हैं, चाहे फेसबुक पे देख लो उनमें, चाहे व्हाट्सअप के जरिए ऑडियो वायरल होता रहता था। तो अब तोड़ने फोड़ने वाला काम ख़त्म है, अब जोड़ना शुरू होगा। जी हाँ, जोड़ने का आगाज़ शुरू हो चुका है इस वीडियो के माध्यम से। और सारी अपडेट्स, लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपको लिए मैं ले आता रहता हूँ, सबसे पहले आपको मिल जाएंगी, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो एकदम ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि कल बीएड की तरफ से special appeal senior advocate Jaideep Narayan Mathur sir की तरफ से फाइल की जा रही है। तो जयदीप नारायण माथुर सर बीएड की तरफ से, ये कल की रात की पोस्ट है जिसको आज मैं आप लोगों को प्रदर्शित कर रहा हूँ। तो बीएड की तरफ से जो लोग बोल रहे थे कि सर बीएड वाले जा रहे हैं कि बीटीसी वाले जा रहे हैं कि सरकार जा रही है, सभी चीज़ें आज क्लियर हो जाएंगी इस पोस्ट के जरिए। तो जो अभ्यर्थी बीएड की तरफ से उनके लिए बता दूं कि स्पेशल अपील हायर हो रही है, सीनियर, सभी सीनियर एडवोकेट हायर हुए हैं, जयदीप नारायण माथुर सर हैं।
बीएड की तरफ से स्पेशल अपील आज दायर होगी। दूसरा, बीटीसी अभ्यर्थियों की तरफ से दो स्पेशल अपील दायर होगी। क्यों? दो सीनियर अधिवक्ता हैं जो आपके एक सीनियर अधिवक्ता सिंगल बेंच में हायर हुए थे, आप सभी को नाम याद होगा, अनिल सिंह जी, तो जी हाँ, सॉरी अनिल तिवारी जी हैं। और दो special appeal senior advocate S K Kalia जो अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, तो एस के कालिया जी सर हैं और सीनियर एडवोकेट अनिल तिवारी जी की अगुवाई में फाइल हो रही है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि ये स्पेशल अपील बीटीसी की तरफ से, बीएड की तरफ से तो भाई फाइल हो जाएगी। अब तीसरा प्रमुख आता है कि क्या सरकार जा रही है या नहीं। तो जी हाँ, ये तो पूरा दामोदार सरकार का ही है, तो सरकार क्यों नहीं जाएगी। हमने बोला था कि जब अभ्यर्थी एकजुट होकर आगे बढ़ेंगे तो सरकार को मजबूरन जाना पड़ेगा। अगर उनके मन में ये भी होगा, तनिक भी सरकार के मन में, कि हम नहीं जाने वाले, तो अभ्यर्थियों का रुख देखकर सरकार जरूर जाएगी और वैसा ही हुआ है। सरकार की भी स्पेशल अपील कल यानी आज एजी सर की अगुवाई में फाइल हो रही है, तो जो बहुत ही महत्वपूर्ण है मित्रों, जो अभी तक तोड़ने का काम कर रहे थे कि कुछ नहीं होगा, सरकार कुछ नहीं करेगी, आप लोगों को भ्रमित कर रहे थे, अब उनसे आप खुले तौर पर बोल सकते हैं, जहां भी ये पोस्ट आए उनको चैलेंज करिएगा। इसके बाद और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिएगा, हर ग्रुप में शेयर करिएगा, जहाँ पे आपके विपक्षी आपको लगते हैं वहाँ तक शेयर करिएगा इस वीडियो को, उनको पता तो चल सके कि जो वो वायरल करते थे अब उनके पास भी कोई ना कोई चीज़ जानी चाहिए, उनको भी अब समझ में आना चाहिए। इसके बाद बीएड ये सारी अपील फाइल होने के बाद फिर बीएड टीम की तरफ से अगले दिन senior advocate Prashant Chandra sir की अगुवाई में फाइल की जाएगी एक और अपील। अब अपीलों की झड़ियाँ लगने वाली हैं और इन सभी स्पेशल अपील की सुनवाई संभवतः बृहस्पतिवार से होने लगेगी। तो आज पूरी फाइल हो जाएगी सोमवार के दिन। फिर जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी उसको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए कुछ लोग बोलेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्यों बोल रहे हो, अपडेट आपको चाहिए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इससे ना आपका कुछ लगता है ना मेरा कुछ जाएगा, लेकिन आपको बहुत चीज़ें इससे इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। तो स्पेशल अपील की सुनवाई संभवतः बृहस्पतिवार से होने लगेगी और जो लोग चाहें बीटीसी या बीएड को, सभी लोग काफ़ी मेहनत की है लोगों ने और आपस में सहयोग बनाए रखें। सहयोग कैसे, जो सहयोग देना था आप लोगों ने इस, अपनी बन गए हैं, याची बन गए हैं, उससे सहयोग तो दे दिए, लेकिन अब एकजुटता दिखाइएगा। बीएड बीटीसी वाले बंदे जो भी हैं एकजुट रहिएगा, क्योंकि बहुत लोग भ्रमित करेंगे बीएड को बाहर करो, ये ऐसा हो गया, बीएड बाहर हो जाएगा तो सभी लोग का हो जाएगा। जी बिल्कुल नहीं, बीएड वाले किसी का हक मार के नहीं आए हैं, उन्होंने अपनी मेहनत और तैयारी करके यहाँ तक पहुँचे हैं, तो वो प्राथमिक नियुक्त होने तक कोई उनको बाहर नहीं कर सकता, भविष्य का नहीं कह सकता, लेकिन इस भर्ती से तो बाहर नहीं हो पाएंगे, ये याद कर लीजिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट सभी अभ्यर्थियों के लिए है। तो जो बीएड बीटीसी के अभ्यर्थी हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये सूचना है। पुनः बता दूं, बीटीसी, बीएड और सरकार तीनों अपना पक्ष रखेगी इस अपील में।
और तो और बीएड की तरफ से आप सभी को पता चल गया, सीनियर वकील जयदीप नारायण माथुर सर हैं। बीटीसी की तरफ से दो एडवोकेट सीनियर हायर हुए हैं, कौन? एस के कालिया जी और सीनियर एडवोकेट अनिल तिवारी जी, दो वकील यहाँ पे हायर हुए हैं। बीएड की तरफ से जयदीप नारायण माथुर सर हायर हुए हैं। तो आप लोगों का जो भी सहयोग था वो आप लोगों के समक्ष है कि आपने सहयोग दिया, उसका पॉजिटिव रिजल्ट आ रहा है। जैसी ही फाइल हो जाती है आपकी, आ, कह सकते हैं कि जो स्पेशल अपील फाइल होती है उसके बाद तुरंत आपको न्यूज़ अपडेट मिलती रहेगी, तो बने रहिएगा हमारे साथ। और एजी, एजी सर की अगुवाई में सरकार की तरफ से स्पेशल अपील फाइल की जा रही है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है न्यूज़ अपडेट ये आप लोगों के लिए। और संभवतः आपके अगले दिन बीएड के जब से ये फाइल हो जाएगी तो और स्पेशल अपील भी फाइलें होने लगेंगी। और बृहस्पतिवार से लगातार सुनवाई जो भी होगी, एक दो तीन डेट जितनी भी डेटें मिले उसमें सुनवाई होकर सारी चीज़ें मजबूती से आपके पक्ष में रखने की ये सभी वकील जो सीनियर वकील हैं सभी आपके पक्ष में रखने की कोशिश करेंगे। अब बात करते हैं कि और अगली न्यूज़ थोड़ी सी आपको आ, मैं कह सकता हूँ थोड़ी सी नाराज़गी देगी। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि आप सभी को पता था कि आपके अपर मुख्य सचिव जो प्रभात सर हैं वो रिटायर होंगे इसी अप्रैल में। तो जी हाँ, तीस अप्रैल वो दिन है, वो तिथि है जो मुख्य बेसिक शिक्षा के जो सचिव हैं डॉक्टर प्रभात कुमार जी वो रिटायर होंगे। तो ये सबसे बड़ी बात है कि ये रिटायरमेंट के बाद कौन आएंगे सचिव जो मजबूती से उनकी तरह ही दामोदार पकड़ेंगे और उनकी तरह ही सारी शासन के स्तर की जो भी मीटिंग है संपन्न कराएंगे और अभ्यर्थियों के हित में कार्य करेंगे। तो शासन स्तर पर चल रहे मीटिंग हुआ है और संपन्न तीस अप्रैल को अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा डॉक्टर प्रभात कुमार जी हो रहे हैं रिटायरमेंट। शासन स्तर पर उनके स्थान लेने के लिए तीन नामों पर चर्चा जोरों पर है। अब ये तीन आप लोगों को बता देता हूँ। राजेंद्र तिवारी जी हैं, ये आईएएस हैं उन्नीस सौ पचासी बैच के, इनका पहले स्तर पर इनका नाम चर्चा में है। दूसरे आपके हैं दीपक त्रिवेदी जी, ये आईएएस हैं उन्नीस सौ पचासी बैच के, तो दूसरे इनको नाम सुझाया गया है। और तीसरे हैं आपके आलोक सिन्हा जी, ये आईएएस हैं उन्नीस सौ छियासी बैच के। तो ये तीन नाम पे ज़्यादा गर्मा गर्मी है, या कह सकते हैं कि इन्हीं तीन नाम की गूंज चल रही है कि किसको अपर मुख्य सचिव का प्रभार दिया जाए और ऐसे अभ्यर्थी को, सॉरी, ऐसे आईएएस अधिकारी को दिया जाए ये प्रभार जो बखूबी छात्रों के हित में, अभ्यर्थियों के हित में कार्य करे, जैसा अभी तक आपके अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार जी करते आए हैं। और शासन जल्द ही इन नामों में से किसी एक चेहरे पर लगा सकती है मोहर। तो बहुत ही अपडेट ये भी इम्पोर्टेंट है। तो जैसे ही आपकी सुनवाइयाँ चलेंगी उसमें ही आपको बीच में एक ये न्यूज़ भी मिल जाएगी कौन अपर मुख्य सचिव, कौन अब प्रभात कुमार सर की जगह कौन अब नए अपर मुख्य सचिव नियुक्त हुए हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी शासन के स्तर पर, सरकार के स्तर पर, बीटीसी बीएड की जो भी रणनीति होगी आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। उसके लिए चैनल को सपोर्ट करते रहिए, जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि लोग भ्रमित करते हैं, उनको भी आज ये मिलना चाहिए वीडियो, उन तक पहुंचाइएगा ज़रूर, आपका ये जिम्मेदारी बनता है ज़रूर मित्रों। तो बने रहिए हमारे साथ, जो भी अब लेटेस्ट अपडेट होगी दस बजे से जो भी फाइल हो जाएगी तो आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। Thank you so much, stay tuned on Rai educational, God bless you all, thank you so much.